तीस वर्षों बाद शनी की मंगल पर तीसरी दृष्टी तीन राशियों को मिलेगा अपार धन और पद परतिष्ठा मंगल के मेश राशी में जाने से कुम्भ में विराजमान शनी देव अपनी तीसरी दृष्टी से मंगल को देख रहे हैं दोनों ही ग्रह अपनी सवराशी में विराजमान होकर बलशाली बने हुए हैं दोनों के सवराशी में होने और शनी की दृष्टी के चलते कीन राशियों की किसमत चमकने वाली है जाने कहीं आपकी राशी तो नहीं है इन में शामिल तब से पहले राशी की बात करेंगे मेश राशी की तो शनी देव की मंगल पर तीसरी दृष्टी पढ़ने से आपको अच्छानक से धनलाब हो सकता है आपको कोई शुब समाचार मिल सकता है नोकरी में परमोशन हो सकता है सैलरी में इजाफा हो सकता है वपारी हैं तो धन कमाने के नए अफसर प्रापत होंगे इस दुरान आपके दुआरा किये जा रहे कारेयों में सफलता मिलेगी कोई वाहन या प्रॉपर्टी खीदने के योग बनेंगे और घर परिवार में अच्छा महौल रहेगा फिर बात करेंगे मिथुन राशी की शनी देव की मंगल पर तीसी जिष्टी के चलते अटके हुए कारे पूरन होंगे इस दुरान समय अनुकूल सिद्ध होगा नोकरी में परमोशन होने की संभावना प्रबल है और यदि नोकरी की तलाश कर रहे हैं तो सफलता मिल सकती है अटका हुआ धन भी मिल सकता है लंबी यात्रा पर जा सकते हैं आपके द्वारा बनाई गई योजनाई भी सफल होंगी अब बात करेंगे तीसरी राशी तो शनी देव की मंगल ग्रैपर तीसरी दिश्टी पढ़ने से आपकी सुक और सुविधाओं का विस्तार होगा सभी अटके हुए कारे भी पूरे होंगे इस दोरान भाग्य का पूरा साथ मिलेगा नोकरी पेशा हैं तो परमोशन मिल सकती है मान सम्मान में बड़ोतरी होगी पहले की अपेक्षा आर्थिक सिती और ज्यादा मजबूत होगी वपारी हैं तो समझदारी से काम ले तो ये थी ऐसी तीन राशियां कन्या राशी मित्थुन और मेश राशी जिनको लाब मिल सकता है शानी देव की दिश्टी मंगल पर होने से